इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर ऊपर में तीन डाइस है, तो यहाँ पर तीन के ऑपोजिट में कौन सा नंबर आएगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। क्या करना है देखिए, सबसे पहले इन तीनों डाइस के अंदर हमें एक कॉमन नंबर को ढूंढना है। देखिए यहाँ पर सेकंड डाइस के अंदर फोर है, यहाँ पर भी फोर है, तो अभी यहाँ पर फोर से हम क्लॉकवाइज को घुमाएंगे। क्लॉकवाइज अगर इसको घुमाएंगे तो इस डायरेक्शन में घूमेगा, तो मतलब फोर को लिखना है, फोर के बाद यहाँ पर सिक्स आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पर थ्री आ जाएगा। और ये डाइस में देखिए फोर के बाद टू आ जाएगा एंड उसके बाद फाइव आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर सिक्स के ऑपोजिट में टू बन गया, टू के ऑपोजिट में सिक्स, थ्री के ऑपोजिट में फाइव, फाइव के ऑपोजिट में थ्री, थ्री के ऑपोजिट में कौन सा नंबर आ गया, यहाँ पर फाइव आ गया।